आज की कहानी की शुरुआत होगी जहाँ पे देखेंगे रानी घर वालों को बताएगी कि डॉक्टर साहब मर चुके हैं। ये बात सुनकर रानी साहब चौंक जाएगी। विक्रम, राजमाता सब लोग विश्वास नहीं कर पाएंगे रानी क्या कह रही। वो कहते हैं रानी तुम पागल हो गई क्या, ये क्या कह रही हो? तभी बताती है हाँ डॉक्टर साहब अब इस दुनिया में नहीं रहे। ये बात सुन के वो लोग सब बहुत ज़्यादा रोने लगते हैं कि मेरा बेटा veer ऐसा कैसे हो गया हमारे बेटे के साथ। तो विजया वहाँ पे आएगी, बहुत मज़े लेने लगेगी और कहेगी कि सच में तुम लोगों को ऐसे देखकर बहुत दुख हो रहा है, बहुत शौक था ना तुम लोगों को, तुम्हारा बेटा मर गया, अब तुम लोग अच्छे से रो लो, मैं भी थोड़ा देख लेती हूँ, इसलिए यहाँ खड़ी हूँ, तुम लोग को थोड़ा संभाल भी दूंगी। और यहाँ पे उन लोगों को बहुत ताना मारने लगती है। तभी राजमाता कहती लेकिन हमारे veer के साथ ऐसा कैसे हो गया। तभी विक्रम कहता मुझे लगता है ब्रो को इसी विजया ने मारा होगा, और कौन मारेगा। तभी रानी क्यों कहती है कि नहीं डॉक्टर साहब को मैंने मारा है। ये बात सुनकर रानी साहब चौंक जाएगी और बोलेगी ये सब क्या है रानी। तभी कहेगी हाँ यही सच है, जो आप लोग मेरे बारे में सोच रहे थे ना वो सब गलत था, जो अब आप लोग मेरे बारे में देख रहे यही सच है। और बताती कि, कि घर का पेपर आने के बाद डॉक्टर साहब सारा आपके नाम कर देना चाहते थे, आपको जयपुर शहर की रानी साहब बना के रखना चाहते थे, लेकिन नहीं, रानी साहब मुझे बनना था क्योंकि मैंने इतना मेहनत किया था इस घर का पेपर वापस लाने के लिए, और डॉक्टर साहब ने मेरे बारे में एक बार भी नहीं सोचा। रानी साहब ये बात सुनती है और रानी को जोर से एक थप्पड़ मारती है और कहती है तुम ऐसी गिरी हुई लड़की मैंने कभी सोचा नहीं था, अब जाकर मैंने तुम्हें अपनाया था रानी, लेकिन तुमने हमारे साथ ऐसा क्यों किया। ये देखेंगे रानी फ्लैशबैक में जाएगी और सोचेगी कैसे विजया उसे रोक लेती है जब वो खुशी खुशी veer से मिलने के बाद जा रही होती है। विजया कहती है आ तुम्हें एक सरप्राइज़ दिखाती हूँ। तभी सरप्राइज़ दिखाती है कि veer को सूरज बहुत मार रहा होता है और वीडियो में ये सब कुछ दिखा रही होती है। तभी रानी बहुत रोने लगती है और कहती है आप क्या कर रहे हैं, छोड़ दीजिए ना डॉक्टर साहब को। तभी कहती मैंने वही सोच रही थी कि तुम्हारा इस रजावत के बच्चे के साथ रिश्ता क्या है, लेकिन मैं बता देती हूँ तुम्हारा इसके साथ ये रिश्ता है कि ये तुम्हारा सुहाग है, अब ना इसे हमें मारना ही पड़ेगा। तभी यहाँ पे सूरज भी बंदूक तान लेता है और कहता है कि तुम जिस तरह से इसके लिए तड़प रही हो ना, यही मुझे बर्दाश्त नहीं होता, रुक मैं इसे अभी मारता हूँ। और तभी बंदूक ले लेता है और veer के पैर में एक गोली वो मार देगा। तभी रानी ये देख के बहुत जोर जोर से रोने लगेगी और बोलेगी आपने क्या किया। तभी देखेंगे veer नीचे उल्टा हुआ होता है और उनके पैर में गोली मारी होती है। यहाँ पे सूरज उनके पैर में जहाँ गोली लगी होती है उसको दबा दबा के और दर्द दे रहा होता है, veer चीख रहा होता है। रानी भी बहुत जोर जोर से रोने लगती है, बोलती है विजया जी प्लीज़ ये सब बंद कीजिए, सब मत कीजिए, इसमें इनकी कोई गलती नहीं है। और गुस्से में वो विजया का गला दबा देती है। यहाँ पे देखेंगे वो कहता है छोड़ दे राधिका, मैंने बोला ना छोड़ जल्दी से मेरी माँ को। तभी वो छोड़ देती है, कहती है आज के बाद ऐसा मेरे साथ करने की कोशिश की ना लड़की तो देख लेना। तभी कहती है प्लीज़ डॉक्टर साहब को छोड़ दीजिए, उनकी कोई गलती नहीं है, ये प्लान में वो कभी शामिल ही नहीं थे, मैंने ज़बरदस्ती उनको ये सब कुछ करने के लिए कहा था, प्लीज़ छोड़ दीजिए। तभी वहाँ पे देखेंगे वो कहती ठीक है अब मैं तुम्हें जो कहूँगी तुम्हें वो करना पड़ेगा। ये सब सब रानी फ्लैशबैक में सोच लेती है। तभी रानी सा यहाँ कहती एक बात बता रानी, क्या तुमने एक बार भी मेरे बेटे veer से कभी प्यार किया था या सब कुछ नाटक ही था? रानी यहाँ कुछ नहीं कहती, बोलती अब कब तक आप लोग इस तरह से पीटते रोते रहेंगे, जो होना था हो गया, अब जाइए अपनी ज़िंदगी जिए आप लोग भी, और आप लोग को ज़िंदगी जीने के लिए अब कुछ तो चाहिए ना, तो आप लोग को यहाँ पे नौकर का जॉब दिया जाता है, आप लोग यहाँ पर नौकरी कीजिए और अपनी ज़िंदगी जी लीजिए, क्योंकि डॉक्टर साहब के जाने के बाद आप लोग को तो जीना ही है, थोड़े ना आप लोग ऐसे बैठे रहेंगे।
या देखेंगे घर में जय सिंह के माता पिता अंदर आएँगे तो देखेंगे चंपा बैठी हुई है। चंपा को देखकर याद करती है फ्लैशबैक में कि ये तो वही लड़की है जो उस घर में काम करती थी। तभी बताता है जय सिंह हाँ ये वही है, लेकिन वहाँ पे आपको पता ना उनकी क्या हालत हुई, उसके बाद यहाँ पे वो काम करने के लिए आ गई। तभी बोलती लेकिन वो ऐसे सजी धजी क्यों है और नंदिनी, नंदिनी इतनी ज़्यादा रूखी सूखी क्यों दिख रही है, इसने कुछ मेकअप भी नहीं किया। तभी कहता हाँ क्या बोलूँ, जो कुछ इसके माँ बाप के साथ अभी चल रहा है ना, बहुत दुखी है नंदिनी। और यहाँ पे वो ऐसा बोल देता है। यहाँ पे sooraj veer का गला दबा रहा होता है, मुंह दबा रहा होता है, उसे मार पीट रहा होता है और बोलता है ना कि देखना बहुत ही जल्द राधिका मेरी होगी, देखना तुम्हारी बीबी मेरी होगी, तुम्हारा मैं क्या हालत करने वाला। तभी veer हंसता है और कहता है कि अच्छा रानी तुम्हारी होगी, ऐसा कभी नहीं हो सकता, तुम रानी के साथ कुछ भी नहीं कर सकते, वो बलिया की है, तुम उसके साथ कुछ करने की कोशिश करोगे ना तुम ही हारोगे, क्योंकि रानी ने आज तक कभी हारना नहीं सीखा है। और एक बात बताओ, वो तुम्हें बैल बुद्धि बोलती है, तुम्हें चिरकुट बोलती है, तुम्हें पता नहीं क्या क्या बोलती है, और उसे ये सब कुछ बता रहा होता है। तब यहाँ रानी रोते हुए विजया के पास आएगी और कहती विजया जी छोड़ दीजिए ना मेरे पति को, अब जो कहेंगी मैं करने के लिए तैयार हूँ, प्लीज़ छोड़ दीजिए, आपको वो घर की पेपर चाहिए ना तो घर के पेपर भी ले लीजिए, सब कुछ ले लीजिए, पर मेरे पति को छोड़ दीजिए। तभी कहती अच्छा लड़की ऐसे तो तुम पे मैं भरोसा नहीं कर सकती, तू पहले मुझे घर का पेपर ला के दे। तभी कहती घर का पेपर मेरे पास नहीं, वो डॉक्टर साहब के पास था, मुझे पता नहीं डॉक्टर साहब कहाँ है, प्लीज़ बताइए ना कहाँ है, घर का पेपर आपको मिल जाएगा।